हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी। आज की वीडियो जो है दिवाली डेकोरेशन के कुछ आइटम पे होने वाली है, जिसको मैंने घर पे ही बनाया है। तो मैंने सोचा कि मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने घर पे क्या-क्या बनाया है। दिवाली आ ही गई है लगभग, तो मैंने सोचा कि वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पे आप न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप तक पहुँच सके। तो चलिए वन बाई वन आपको दिखा देती हूँ मैंने घर पे क्या-क्या बनाया है। कोशिश की है कि मैं कुछ घर की में रखी हुई चीज़ों से ही बना लूँ चीज़ें, क्योंकि घर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, हम दिवाली की सफाई करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं और हम उसको फेंक देते हैं। तो मैंने सोचा कि चलिए मैं इस बार कुछ बनाती हूँ, तो मैंने कुछ बनाया है, तो चलिए दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये एक कैंडल होल्डर है जिसको मैंने बनाया तो नहीं है, ये दो साल हो गए मैंने मिंत्रा से ऑनलाइन परचेज़ किया था। तो ये पूरा वाइट कलर का था, तो इसको मैंने थोड़ा चेंज किया है और इसमें मैंने कलर किए हैं, अलग-अलग कलर से मैंने इसको कलर किया है और इसमें मैंने ऊन से पॉम पॉम छोटे-छोटे बना के और इसमें ऐड किए हैं, जिसकी वजह से इसका जो लुक है बहुत चेंज हो गया है और बहुत सुंदर लग रहा है। इसकी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है, अगर आपने नहीं देखी है तो मेरी वीडियो को ज़रूर से देखिए फ्रेंड्स। तो ये एक चेंज किया मैंने, तो इसका तो ये एक आइटम मैंने घर पे बनाया है। यहाँ पे मैंने बैंगल्स का कुछ यूज़ किया है। ये बैंगल्स बहुत पुरानी हैं, इनको इस टाइप के कुछ छोटे पॉम पॉम और रिबन के फ्लावर्स बना के मैंने लेस के थ्रू इसको डेकोरेट किया है। और यहाँ पे गणेश जी की छोटी सी, छोटा सा गणेश जी का विग्रह था जो रखा हुआ था, मैंने यहाँ पे बिठाया है और ये बहुत ही प्यारा सा पीस जो है बन के रेडी हुआ है। तो ये एक और आइटम है जो कि घर पे बना हुआ है और इसको कार्डबोर्ड की हेल्प से बनाया गया है और बहुत ही प्यारा सा पीस देख सकते हो बन के आया है। इसमें मैंने ऊपर दो कार्डबोर्ड यूज़ करके इसको बनाया है मैंने। और इसमें मैंने पहले इसमें वॉल पुट्टी यूज़ की गई है, मिरर से थोड़ा वर्क किया गया, डिज़ाइन किया गया और कलर करके इसको मैंने बनाया, जिसमें इसमें मैंने श्री लिखा है और यहाँ पे मैंने स्वास्तिक बनाया है और बीच में रिबन के फ्लावर्स यूज़ किए गए हैं। ये गोटा के फ्लावर्स हैं। तो ये घर पे सारी चीज़ें रखी हुई थी तो उससे मैंने बनाया है और ये बहुत प्यारा सा पीस बन के आया है। इससे ही बनाया गया है। ये सारी बैंगल्स मैं यूज़ नहीं कर रही थी, बहुत साल पुरानी इसका यूज़ करके मैंने एक फ्लावर पॉट जैसा बनाया है जो कि बहुत ही प्यारा सा बन के आया है और बहुत ही प्यारा लग रहा है। और इसमें इस तरीके से आप फ्लावर के जो है बंचेस लगा सकते हैं जो कि रखने के बाद बहुत ही सुंदर लग रहा है। नेक्स्ट ये एक आइटम बनाया है जो कि एक रेडीमेड रंगोली आजकल बहुत चल रही है, तो ये कुछ रंगोली टाइप का ही आइटम बनाया है जिसमें मैंने कार्डबोर्ड का यूज़ किया है। इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाली है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो ज़रूर से देखिए। इसमें रिबन के फ्लावर्स यूज़ किए हैं, ऊन से बने हुए छोटे छोटे पॉम पॉम यूज़ किए हैं और फिर बीच में लक्ष्मी जी के चरण बनाए हैं जिसको मैंने कलर करके और लेस एंड कुछ बीड्स हैं स्टोन्स के थ्रू मैंने इनको डेकोरेट किया है। तो ये बहुत ही प्यारा सा बन के आया है और इसके साइड पे मैंने कैंडल होल्डर टाइप का ही बनाया है जिससे हम डेकोरेट कर सकते हैं। तो दिवाली के दिन डेकोरेशन करूंगी तो वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी फ्रेंड्स, तो आप वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो ये एक आइटम बनाया है मैंने।
ये एक रेडीमेड रंगोली आजकल चल रही है बहुत ज़्यादा, तो कलर से रंगोली भी बनती है, फूलों से भी बनती है, कुछ इस टाइप की भी रंगोली की डिज़ाइन बनती है। और साइड पे ये चार पांच पीस मैंने बैंगल्स से ही बनाए हैं, तो इनको मैं साइडों पे इस तरीके से डेकोरेट कर दूंगी, तो ये पीस बहुत सुंदर लगेगा। ये कैंडल होल्डर मैंने घर पे ही बनाया है और इसमें भी तो हम इस पे इस तरीके के दिए भी रख सकते हैं, बीच में कैंडल रख सकते हैं, जिससे कि ये पोर्शन जो है इसका थर्माकोल का जो पोर्शन है ये छुप जाएगा और बहुत सुंदर सा लुक आएगा। और मैं कैंडल लगा के भी आपको दिखा देती हूँ। उसके अलावा आप इस टाइप के कैंडल होल्डर्स आते हैं, इनको भी रख सकते हैं और टी लाइट कैंडल जो आती है उनको बीच में रख के और आप इसको लगा सकते हैं, बहुत ही सुंदर सा लगेगा ये। तो ये मैंने चार पीस इसमें बनाए हैं। ये लक्ष्मी जी के चरण वाली जो रंगोली है उनके साथ लगाने के लिए बनाया है। है इनकी वीडियोस मैंने अपलोड की है, तो आप मेरी वीडियो को देख सकते हैं। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर से देखिए कि इसको मैंने कैसे बनाया है। वैसे तो इस कैंडल जो आती है उसको आप इसको यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से, तो इसका भी लुक बहुत सुंदर आएगा, देख सकते हो। तो ये एक बनाया है मैंने, एक और कैंडल होल्डर ही है और इसमें भी हम इस तरीके से इसको रखेंगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा। और बीच में हम यहाँ पे कैंडल लगा देंगे, तो ये जब हम कैंडल जलाएंगे तो बहुत ही सुंदर लुक आएगा। और यहाँ पे भी आप कुछ रख सकते हैं, तो ये भी अच्छा लगा। साथ में ये एक और बनाया है, इनकी वीडियोस मैंने आपके साथ शेयर की हैं, अगर नहीं देखा है आपने तो ज़रूर से देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये सारी चीज़ें आपको कैसी लगी फ्रेंड्स। और ये कुछ जो है प्लेन दिए मैंने ख़रीदे थे जिनको मैंने कलर किया है घर पे, और ये बहुत ही सुंदर से कलर हुए हैं, देख सकते हैं बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। तो इस तरीके से प्लेन दिए भी आप घर पे लेके कलर कर सकते हैं। छोटे छोटे कुछ मटके हैं जो इनको भी घर पे कलर किए हैं, ये भी बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो ये कुछ पीसेस हैं जिनको मैंने कलर किया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने घर पे बनाई हैं फ्रेंड्स। तो यही थी आज की वीडियो, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।